स्वागत है आपका इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे, जैसे आप कोई मोबाइल लेने जाते हैं तो बोलते हैं कि EMI पे मुझे लेना है। तो वो क्या होता है कि जब EMI पे आप फ़ोन ले लेते हैं तो ये आप बात ज़रूर जानना चाहते हैं कि मेरा इंटरेस्ट पाँच परसेंट लगा है तो मेरा EMI हर महीना कितना निकलेगा। तो दोस्तों ये आप ज़रूर जानना चाहते होंगे कि ये कितना EMI मेरा आएगा कितना नहीं। जैसे यहाँ पे इस डेटा को देखिए, हम क्या कहना चाहते हैं कि EMI कैलकुलेट तो करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे सीरियल नंबर दिया है तो यहाँ पे कंटिन्यू चलेंगे। और देखिए ये कोई मोबाइल है, एम आई का ही मोबाइल है। आइटम में हम एक एम आई का मोबाइल लिए जिसका रेट है अड़तीस हज़ार दो सौ सत्ताईस। और ये क्या होगा, डाउन पेमेंट, मतलब हम जब दुकान में गए रेट उसका प्राइस पूछें, अड़तीस हज़ार दो सौ सत्ताईस बताया दुकानदार। अब वो हम डाउन पेमेंट का मतलब ये होता है कि हम तुरंत उसको पेमेंट कर दिए, पैंतालीस से पचहत्तर रुपये हम तुरंत उसको पेमेंट कर दिए। अब बोले भाई कि एक बात बताइए मुझे, पैंतालीस से पचहत्तर तो हम आपको पैसा दे देते हैं अभी, और बाकी का जो बचेगा मुझे उस पर ब्याज दीजिए। तो loan amount यहाँ पे पहले निकालेंगे फार्मूला की मदद से। तो जो loan amount होगा वो कहेंगे कि भाई एक काम कीजिए, मुझे हर महीना आपको पाँच परसेंट ब्याज देना होगा, हर महीना आपको पाँच परसेंट ब्याज देना होगा। और ड्यूरेशन में क्या होगा, ग्यारह महीना में देना होगा। और EMI यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। देखिए एक एक हम स्टेप समझाते हैं तब आपको बताते हैं। फिलहाल ये स्टेप अभी रहने दीजिए इधर का, हम आपको उधर बताते हैं, पहले ये समझिए क्या कहते हैं। कोई यहाँ पे ये सीरियल नंबर, ये आइटम एम आई की बात करें अड़तीस हज़ार दो सौ सत्ताईस, ठीक, इतना हम पेमेंट कर दिए तो जाहिर सी बात है इतना प्राइस है मोबाइल का, और जितना हम पेमेंट करेंगे उससे हम माइनस करेंगे तभी loan amount निकलेगा। loan amount को आप प्रिंसिपल अमाउंट भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे इक्वल टू प्रेस करेंगे, यहाँ पे देखिए फार्मूला इक्वल टू प्रेस करने के बाद, सॉरी, यहाँ पे चलेंगे, ये रेट, रेट पूछ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे रेट को क्या करेंगे, क्लिक करेंगे रेट को और माइनस करेंगे, क्योंकि ये पूरा रेट है और कितना पेमेंट कर दिए हैं पैंतालीस से पचहत्तर, और एंटर करेंगे जब तो ये क्या होगा, निकल जाएगा मेरा ये तैंतीस सौ, सॉरी, तैंतीस हज़ार छः सौ बानवे बावन रुपया, इतना मुझे लोन देना है उसको, इतना हम पेमेंट कर दिए तो माइनस किए हैं, जाहिर सी बात है। अब ये कह रहा है कि पाँच परसेंट ब्याज लगेगा, ये loan amount जब आप चुकाइएगा उसके साथ पाँच परसेंट आपको ब्याज देना होगा। ड्यूरेशन कितना कहा जा रहा है, ड्यूरेशन आपको कहा जा रहा है ग्यारह महीना में मुझे इतना पैसा दे दीजिए इसके और इसके साथ ब्याज भी जोड़ के। तो उसके लिए E M I equated monthly instalment या इजी मंथली इंस्टॉलमेंट, तो EMI जब आप भरिएगा तैंतीस हज़ार छः सौ बानवे रुपया पे लोन जो है वो आप भरिएगा, तो इसके लिए एक फार्मूला आता है एक्सेल में, आप equal to P M T, P M T दबाने के बाद ब्रैकेट ओपन, यहाँ पे देखिए Pmt दबाने के ब्रैकेट ओपन, ये कह रहा है rate net period present value. ध्यान से समझिएगा ये रेट की बात क्या होती है। रेट क्या होता है कि भाई ब्याज, मतलब कितना महीना में मुझे ब्याज उसको जमा करना है। तो ये मान लीजिए पाँच परसेंट तो हर महीना देना है, तो इसको क्लिक करेंगे एफ थ्री, एफ थ्री। तो ये क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो है एफ थ्री पे जब हम क्लिक किए हैं तो वो सिर्फ डायरेक्ट अगर ये हम कॉमा दे देंगे तो ये एक साल का हो गया, मतलब ये पाँच परसेंट सिर्फ एक साल का मान रहा है ना, तो इसको लिए इसको डिवाइडेड बाई ट्वेल्व करेंगे। डिवाइडेड बाई जब ट्वेल्व कीजिएगा तो इससे क्या मतलब हुआ आपका, आप कॉमा दे दीजिए, इससे ये मतलब हुआ कि ये आप बारह महीना हर महीना ये पाँच परसेंट ब्याज देना ही देना है। फिर कह रहा है ये नेट पीरियड एन पर, एन पर का मतलब होता है नेट पीरियड, नेट पीरियड मतलब कितना दिन में देना है, ड्यूरेशन कितना दिन है, तो ग्यारह मंथ, ठीक है, और कॉमा दे दीजिए। और ये फिर कह रहा है P V present value, present value वो होता है जो loan amount होता है। loan amount पे क्लिक करिए और यहाँ पे क्या कीजिए, ब्रैकेट क्लोज और एंटर कर दीजिए। तो ये देखिए क्या हो गया, आपका रेट निकल के आ गया। ये है आपको हर महीना कितना देना होगा, तीन हज़ार एक सौ छत्तीस रुपया। तो देखिए ये तो माइनस में निकल के आया है। ये एक समस्या आपके साथ होगी कि माइनस में है, माइनस में आखिर क्यों आया है, क्यों इसलिए माइनस में देता है कि EMI आपको हर महीना माइनस करना है, मतलब कि जब आप लोन देने जाइएगा तब तीन हज़ार तैंतीस हज़ार छः सौ बावन में से आप तीन हज़ार एक सौ छत्तीस जब पे करिएगा तो उससे माइनस होगा, मतलब आपके पास से वो पैसा जाने वाला है, जा रहा है, इसीलिए माइनस में आ रहा है। तो ये प्रिंट जब करना हो तो ऐसे तो प्रिंट कीजिएगा नहीं, इसको माइनस को हटाने के लिए आप इसी पे क्लिक करिए, इस पे डबल क्लिक कर दीजिए और ये जो है प्रेजेंट वैल्यू ई ई थ्री जो है, ई थ्री दिख रहा है प्रेजेंट वैल्यू, ये प्रेजेंट वैल्यू के पहले आप माइनस लगा दीजिए और एंटर कर दीजिए, तो ये माइनस हट जाएगा। मतलब सिंपली से आप प्रेजेंट वैल्यू के पहले माइनस लगा देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं फार्मूला बार में माइनस लगा दिए बस। अब टोटल अमाउंट पूछा जा रहा है आपसे, टोटल अमाउंट का क्या मतलब होता है, यहाँ पे ध्यान दीजिए। इक्वल टू टोटल अमाउंट के लिए तीन हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये एक महीना का हुआ ये, ठीक है। इसको गुने मल्टीप्लाई बाई ग्यारह इलेवन और इसके क्या करेंगे, एंटर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, चौंतीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपया मेरा ये टोटल अमाउंट आ रहा है। मतलब एक महीना का तो EMI निकल गया तीन हज़ार एक सौ छत्तीस और टोटल अमाउंट मतलब ग्यारह महीना में हम कितना पैसा देंगे उसको चौंतीस हज़ार चार सौ निन्यानवे, और loan amount मेरा कितना है तैंतीस हज़ार छः सौ बावन रुपया। अब बात ये आती है कि इतना आपको ब्याज के साथ दे रहे हैं पैसा, इंटरेस्ट के साथ। अब बात ये आती है कि आपसे इंटरेस्ट कितना पैसा अधिक लिया गया है, मतलब जो ये loan amount था उससे पाँच परसेंट जोड़ के ग्यारह महीने में आपसे कितना पैसा अधिक लिया गया है, तो यहाँ पे उसको निकालने के लिए इक्वल टू ये total amount minus total amount minus loan amount जब करेंगे और एंटर करेंगे तो ये सिर्फ ब्याज का कितना रुपया हुआ, आठ सौ सैंतालीस रुपया। ब्याज कितना हुआ, आठ सौ सैंतालीस। तो देख सकते हैं आप ये तैंतीस हज़ार छः सौ बावन प्लस तीन हज़ार एक सौ छत्तीस ऐड करिएगा तो इतना तो आएगा ही, ठीक है। ये आठ सौ सैंतालीस क्या हुआ, सिर्फ इंटरेस्ट ये आपसे ले रहा है आठ सौ सैंतालीस। दोस्तों अगर कोई भी दिक्कत हो तो ज़रूर कमेंट कीजिए। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे इसको ड्रैग करेंगे, क्या करेंगे, ये ड्रैग करेंगे, इस पर फार्मूला लगाए थे और इसको भी हम क्या करेंगे, ड्रैग करेंगे, तो सबका रिजल्ट आ जाएगा। इसको भी क्या कीजिए, ड्रैग कर दीजिए।
इसको भी क्या कीजिए, यहाँ से ड्रैग कर दीजिए, तो ये सबका रिजल्ट आ जाएगा। ये देखिए दशमलव हटाने के लिए आप क्या करिए, सिंपली सिलेक्ट करिए, चाहते हैं दशमलव नहीं चाहिए, और यहाँ से आप डिक्रीज कर दीजिए, डिक्रीज, तो ये दशमलव हट गया। तो ये दोस्तों क्या था, ये भी जो भी था ये आपसे क्या किया गया है। देखिए अब इसका पैंतीस, ये पच्चीस हज़ार लोन है, पच्चीस हज़ार दो सौ छाछठ, सात महीना में सात परसेंट देना है ब्याज, हर महीना सात महीना में जमा करना है। तो एक महीना का ये निकला है और ये टोटल अमाउंट कितना होगा सात महीना में जब देगा, इससे गुणा कर दिए तो ये आ गया। ये माइनस करेंगे तो सिर्फ ब्याज मुझसे कितना अधिका ले रहा है, पाँच सौ तिरानवे। सबका ऐसे ही निकलता है। और दोस्तों नॉर्मली आप फ़ोन लेने जाइएगा तो ऐसे ही कैलकुलेशन किया जा सकता है। अब ये आपको डेटा बता दिया गया है, आप चाहो तो आप अपने से कैलकुलेट करके अपना इंटरेस्ट जान सकते हो, या किसी दुकान में हो आप ऐसे डेटा बनाया जा सकता है एक्सेल में। और ये क्या है कि Pmt financial function है, financial function के अंतर्गत आता है, उस पर हम वीडियो बना चुके हैं अलग-अलग तरीका से, मतलब ऐसा वीडियो नहीं बनाया था, ऐसा वीडियो हमने तैयार किया है और फिर ये बनाया है। जो वीडियो हम बनाए हैं वो Pmt सिंपल एक फार्मूला पे है, वो आप देखिएगा जरूर, मेरे चैनल पे पड़ा हुआ है, प्लेलिस्ट में जाइएगा, Excel formula के नाम से होगा। ठीक है दोस्तों, Pmt, Ipmt, ppmt तीनों देखिएगा तो आपको खुद समझ में आ जाएगा। लेकिन ऐसे एक डेटा, एक नया डेटा है आपके सामने। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और कोई भी समस्या आ रही है तो कमेंट कीजिए, आपको फिर ये समझाया जाएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।